ये आज वीडियो बनाने का हमारा यही पर्पज़ है कि थोड़ा सा ये अलग मिर्ची है, हट के मिर्ची है। तोड़ सकता हूँ मैं इसको?
थोड़ा थोड़ा तीन या चार टन निकलता है माल, तीन साढ़े तीन चार, हाँ तीन टन निकलता है।
तो ये तीन टन तीन टन तीन टन निकलता है।
राइट है।
माल दिखा दीजिए थोड़ा इसका भी। ये इसको लगाए कितना दिन हुआ?
इसको सवा दो महीना हो गया है। ये जैसे थ्रिप्स हो, छोटी छोटी मकड़ियाँ हो, और वो अ, क्या बोलते हैं, तुड़तुड़े हो, हाँ वो सब इस पे चिपक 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 जाता है।
सकिंग पेस्ट। नीलकिल दिख तो रहा है, ये मारा हुआ है पूरा।
ये देखो मरा हुआ है हमने।
दोस्तों आज हम ऐसे फार्मर से मिलने वाले हैं जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से खेती करते हैं। आज हम चिली के बारे में बहुत अच्छी जानकारी लेने वाले हैं। यहाँ पे चिली के जो है अलग अलग तरीके के प्लॉट हैं, ढेर सारी अलग अलग वैरायटी है और जिनके आज हम फार्म पे आए हैं उनको ना कि चिली का एक्सपीरियंस है, अंगूर की बगिया का एक्सपीरियंस है, उन्होंने तरबूज की खेती की है, उसके अलावा वाटरमेलन की खेती की है। तो बहुत ही अलग तरीके के कई सारे अनुभव हैं। तो उनका जो अनुभव है वो मैं आज आपके साथ साझा करूंगा। आज हमारे साथ जो फार्मर है दीपक निकम जी, नमस्कार सर।
नमस्कार
तो सबसे पहले तो हमें ये बताइए यहाँ पे चिली का प्लॉट टोटल कितना है?
नमस्कार। अ, अभी तो हमारे पास चिली का दो एकड़ प्लॉट है अभी, उसमें चार तरह की किस्में है, वैरायटीज़ है।
हम्म हम्म
एक तो जीपोर है एक एकड़, और ये जीपोर है, नेत्रा की स्टोन जीपोर है।
ये कौन सी है? अच्छा, और इस साइड में कौन सी है?
इस साइड में अ, ये ये एक एकड़ में हमने तीन वैरायटी की है।
हम्म
यूएस के सात सौ तीस, सात सौ तीस बोल के है, वो पिकेडोर के नाम से है।
हम्म हम्म
और दूसरी है यूएस की जो पीले कलर के ज़रा लंबा आता है, वो है एक हज़ार तीन बोल के आता है यूएस के।
हम्म हम्म
और ये है यूपीएल का चिलोंग बोल के है, वो चार लाइन है।
अच्छा, अभी हम क्या करते हैं कि एक एक वैरायटी देखते हैं।
बाकी ऐसा
ये आपकी नेत्रा पहले मुझे बताइए, ये कब की प्लांटेशन है?
ठीक है, ठीक है, ठीक। ये दो महीने के पहले प्लांटेशन है, अभी चालू एक दस पंद्रह दिन पहले अभी चालू हो गया है प्लॉट।
अच्छा अच्छा, माल कितना निकलता है अभी उसका?
माल अभी निकलता है डेढ़ टन दो टन के आसपास।
चलिए, तो अभी मुझे ये बताइए कि हम उधर पिकाडोर से चालू करते हैं। उधर आपने बताया जब मैंने एंट्री की तो उधर इस साइड में पिकाडोर आपने लगाई है, तो ये पिकाडोर का मार्केटिंग आप कहाँ पे करते हैं?
हाँ पिकेडोर है। मार्केटिंग अभी हम तो हमारे यहाँ लोकल मार्केट कराड़ है, कराड़ बोल के है, हमारे यहाँ से चालीस किलोमीटर है, नज़दीक है, यहीं पर हम करते हैं।
हम्म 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 तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसको बोलते हैं पिकाडोर मिर्ची, जो कि आप साइज़ देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए। ये आज वीडियो बनाने का हमारा यही पर्पज़ है कि थोड़ा सा ये अलग मिर्ची है, हट के मिर्ची है। तोड़ सकता हूँ मैं इसको?
थोड़ा थोड़ा
तो ये देख सकते हैं इसकी साइज़ कैसी है, मिर्च भी अलग है ये।
तो ये मिर्ची लगाने की क्या वजह है आपकी? क्योंकि शिमला मिर्च आती है, लंबी वाली आती है, यह क्यों लगाई आपने?
मार्केटिंग की वजह से लगाए थे हमने, ज़रा घूम फिर के सर्च किया कि अभी फ़िलहाल मार्केट में और ज़्यादातर किसानों के पास ये वैरायटी अभी नहीं है, इसलिए हमने ये वैरायटी चुनी है।
हम्म। अच्छा, क्या मार्केट रेट रहता है इसका?
अभी तो तीस रुपये के जी चल रहा है मार्केट हमारे यहाँ लोकल कराड़ मार्केट में अभी तीस रुपये चल रहा है मार्केट इसका।
अच्छा, तो ये पिकाडोर मिर्ची जो है कौन से सीज़न में फार्मर को लगानी चाहिए?
यही सीज़न में करते हैं अभी, ये मानसून के सीज़न में।
मतलब जून जुलाई अगस्त के बाद लगानी चाहिए।
हाँ, जून जुलाई अगस्त अगस्त के बाद ये लगाते हैं हम।
अच्छा, और ज़मीन इसके लिए कैसे होनी चाहिए?
ज़मीन मीडियम या बाहर रहेगा तो अच्छा है।
अच्छा, चलेगा। मतलब जैसे आपकी जो सॉइल है ये काली मिट्टी है अभी, इस टाइप की मिट्टी रहेगी तो भी चलेगी।
हाँ हाँ हाँ, चलेगा चलेगा, कोई बात नहीं।
ओके, और ये अभी प्लॉट कितने महीने का है टोटल?
अभी ये दो सवा दो सवा दो महीने का प्लॉट है।
हम्म, और यहाँ पे माल कितना निकलता है अभी आपका केवल पिकाडोर का?
पिकेडोर का एक तोड़े में निकलता है चार टन के आसपास, साढ़े तीन चार टन निकलता है। आधा एकड़ के आसपास होगा हमारे ये खेत में, तीन वैरायटी है एक एकड़ में ये।
हम्म,
इसमें आधा एकड़ तो होगा पिकेडोर, इसमें एक तोड़े के तीन या चार टन निकलता है माल, तीन साढ़े तीन चार, हाँ तीन टन निकलता है।
ये तीन टन, तीन टन, तीन टन निकलता है। मतलब कैसे टन जाता है ये?
तीस हज़ार रुपये टन
मतलब नब्बे हज़ार का माल आपका यहाँ पे ये पिकाडोर केवल आपका निकल जाता है।
एक एक, हाँ निकल, हाँ।
और आपको क्या लगता है पूरे सीज़न में कितना माल निकलेगा पिकाडोर का?
पिकेडोर का पच्चीस टन तो निक, आराम से निकल ही जाएगा। अभी तो तीन तोड़े में दस टन हो गया है, दस टन से ऊपर चलेगा, चला गया है, ज़्यादा निकलेगा, लेकिन कैसा है आगे का मौसम ख़राब रहेगा, क्या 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 रहता है ये तो मालूम नहीं होता ना आगे का, लेकिन पच्चीस टन तो आराम से निकल ही जाएगा, कोई बात नहीं।
अच्छा। हम्म। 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 तो तो ये पिकाडोर के आपने आधा एकड़ में कितने प्लांट लगाए हैं?
आधा एकड़ में पाँच पाँच साढ़े चार या पाँच हज़ार के आसपास होगा।
अच्छा, और कितने डिस्टेंस से लगाए हैं आपने?
दो फुट की डिस्टेंस डिस्टेंस लगाए हैं, जिग जाग जिग जाग करके लगाए।
जिगजैग। अच्छा, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, अलग अलग डिस्टेंस से यहाँ पे प्लांट लगाए आपने।
हाँ
और पानी के लिए नीचे ड्रिप IRRIGATION है।
हाँ, ड्रिप IRRIGATION है।
अच्छा, इसका प्लांटेशन के बाद आपने क्या खास ध्यान दिया है कि वो ये फसल बहुत अच्छी है?
जो ड्रिप के खाद होते हैं इस पर ज़्यादा ध्यान दिया है और स्प्रे पर ज़्यादा, स्प्रे पर भी ज़्यादा ध्यान दिया है।
हम्म। हम्म। जैसे ड्रिप से आपने क्या क्या दिया?
ड्रिप से बारह इकसठ दिया है,
हम्म।
जीरो बावन चौंतीस दिया है, नीचे से कैल्शियम हो, कैल्शियम नाइट्रेट का नाइट्रेट हो, ऊपर से भी कैल्शियम का स्प्रे रहता है, कैल्शियम बोरॉन का स्प्रे भी ऊपर से भी रहता है, और बाकी के कीटनाशक हो उसका भी स्प्रे रहता है, फंगिसाइड हो।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। आप कितने दिन बाद इस पिकाडोर में स्प्रे करते हैं?
आठ आठ दिन के बाद ही स्प्रे करते हैं इनके। पहले स्टार्ट में तो हमने एक चार चार पाँच पाँच दिन में किया था, थोड़ा ज़रा टेम्परेचर था, स्टार्ट लगाया था तब थोड़ा ज़रा थ्रिप्स भी दिक्कत कर रहा था, तो स्टार्ट के समय हम चार पाँच दिन में स्प्रे कर रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी हम आठ दिन के बाद कर रहे हैं, अभी वो बड़ा भी हो गया है, अभी वो चार दिन की ज़रूरत नहीं स्प्रे करने में।
हम्म। तो थ्रिप्स के लिए आप क्या लेते हैं खास दवा?
थ्रिप्स लेके, थ्रिप्स के लिए यूपीएल का उलाला है, बायो धमन का बायो तीन से तीन है, और पे, पेगासिस बोल के है।
हम्म। हम्म। अच्छा, कई सारे दवाइयाँ का आप इस्तेमाल करते हैं, बढ़िया है।
हाँ कई कई हाँ।
और टॉनिक में क्या देते हैं ऊपर से?
टॉनिक में ज़्यादातर हम ऊपर से नहीं देते, जैसे कि दुय्यम आंध्र घटक बोलते हैं उसको, हाँ सल्फर बोलते हैं ज़्यादातर, कैल्शियम बोरान ऐसा ही ऊपर से जिंक हो उसको उस पर ध्यान देते हैं ज़्यादा।
हम्म, सल्फर। हम्म हम्म। अच्छा, ऊपर से देते हैं, ओके।
और न्यूट्रिशन नीचे से भी ज़्यादा ध्यान रखते हैं कि मिट्टी से ड्रिप से ज़्यादा खाद जाना चाहिए।
हम्म।
पेड़ के लिए एक दो ग्राम तो जाना ही चाहिए नीचे से, बारह इकसठ हो, बावन चौंतीस हो, जाना ही चाहिए इतना।
ओके, पर पेड़ दो ग्राम तो जाना ही चाहिए, हज़ार पेड़ है तो दो किलो जाना चाहिए।
हाँ इतना बड़ा पेड़ है तो उतना उतना जाना है, दो ग्राम से क्या हो जाएगा उसको।
<laughs> दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि इन्होंने पिकॉडर मिर्ची यहाँ पे लगाई। कितना प्लांट आपने बोला आधा एकड़ में?
पाँच हज़ार के आसपास हो जाएगा।
पाँच पाँच हज़ार प्लांट इन्होंने लगाए, मतलब एकड़ में दस हज़ार से बारह हज़ार प्लांट जो हम शिमला मिर्च का प्लांटेशन करते हैं उसी तरीके से है। लेकिन ये मिर्च जो है इतनी इतनी साइज़ का हार्वेस्टिंग होता है?
नहीं नहीं नहीं, इससे बड़ा रहता है। अभी वो काली तोड़ दिया है, कल या परसों हमने तोड़ दिया है, अभी वो दो चार दिन रुकना पड़ेगा, इससे बड़ा रहता है।
हम्म। अच्छा, इससे बड़ा हो जाता है। लगभग एक साइज़ क्या ग्राम होता है? पचास साठ ग्राम,
हो जाता है, हो जाता है, साठ पैंसठ ग्राम हो जाता है।
मतलब इंडस कैप्सिकम की तरह ही साठ ग्राम होता है।
हाँ हो जाता है, हो जाता
दोस्तों इनका मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, वही खास करके हम इस वीडियो में देख रहे हैं कि मैनेजमेंट कैसे हो रहा है, क्यों इतने अच्छे प्लॉट्स आ रहे हैं और वैरायटियाँ इतने अलग अलग क्यों लगाई हैं, इसकी भी वजह हम पूछेंगे। तो ये कौन सी वैरायटी इधर वाली?
है। ये यूपीएल की सॉरी ये बीएसएफ की एक हज़ार तीन बोल की वैरायटी है।
माल दिखा दीजिए थोड़ा इसका भी। इसको लगाए कितना दिन हुआ?
इसको सवा दो महीना हो गया है।
तो दोस्तों हमें एक टाइम पे ढेर सारे वैरायटी देखने को मिल रही है, इतनी वैरायटी हमें देखने को नहीं मिलती है। तो ये वैरायटी को भी बांधना ज़रूरी है।
ज़रूरी है, इतना बड़ा पेड़ होगा तो बांधना ज़रूरी है, नहीं तो ये नीचे ज़मीन के ज़मीन के आसपास जाता है नीचे, बहुत मिट्टी ऊपर से बारिश के समय मिट्टी भी उस पर गिर जाती है, माल भी थोड़ा ख़राब हो जाता है।
अच्छा, ये भी वैरायटी काफ़ी लंबी है।
इतना हाँ इतना पेड़ होगा बड़ा तो इसको बांधना पड़ेगा ही।
अच्छा, ये कितने दिन बाद हार्वेस्टिंग पे आएगी? अब क्या आ गई है?
ये लगभग पिकटोर के साथ ही हार्वेस्टिंग के लिए आ, आ गई है। हमने साथ साथ हाँ सेम सेम टाइम में प्लांटेशन किया था, सेम टाइम चालू हो गया है।
मतलब सेम टाइम पे प्लांटेशन किया था।
इसका थोड़ा पहले पिकटोर का माल ज़्यादा निकलता था स्टार्ट में, ये थोड़ा कम रहा, अभी ये स्टार्ट में ज़्यादा निकल रहा है इसका।
हम्म हम्म। इसका कितना निकलता है
इसका भी दो टन के आसपास निकलता है, एक टाइम पे दो टन के आसपास निकलता है।
एक टाइम पे? इसके कितने प्लांट है?
इसके तीन हज़ार दो सौ है।
तीन हज़ार दो सौ। उसके भी साथ में लगाने चाहिए।
हाँ
और इधर की वैरायटी हम देखते हैं तीसरी वाली, तो इसमें वायरस भी कम है।
वायरस भी कम है, कम है इसमें।
मतलब ये आप स्प्रे की वजह से वायरस कम है कि ये वायरस टॉलरेंट वैरायटी है?
ये वायरस टॉलरेंट वैरायटी भी है और स्प्रे भी हम ज़्यादा स्प्रे पर ध्यान ज़्यादा ध्यान देते हैं कि आए ही नहीं वो वायरस ज़्यादा आए ही नहीं।
हम्म। हाँ। अच्छा, ओके। और ये वाली कौन सी वैरायटी है?
ये यूपीएल की चिलोंग बोल के है।
यूपीएल की चिलोंग है ये।
हाँ ये आप देख सकते हो।
तो इसका मुझे मिर्च ये काफ़ी मोटी लग रही है, तो मार्केटिंग कैसे होगा इसका? क्योंकि मार्केट में जो है पतली और लंबी चाहिए, काली चाहिए।
नहीं चलती है मार्केट में, हम ज़रा थोड़ा जल्दी तोड़ देते हैं, यहाँ के हिसाब से ये ज़रा थोड़ी बड़ी हो गई है, लेकिन चलती है, थोड़ा थोड़ा रेट कम बढ़ता मिलता है, लेकिन क्या है इसका एवरेज बहुत ज़्यादा है, एवरेज बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये हो जाता है, माल माल ज़्यादा निकलता है, इससे हो जाता है अभी।
हम्म। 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 अच्छा, मतलब माल इसमें ज़्यादा निकलता है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे हाइट भी देख सकते हैं, मेरे लगभग सर के बरोबर थोड़ा सा नीचे आ गई है, काफ़ी आगे भी काफ़ी तरफ हाइट हो गई है। तो ये भी सेम टाइम पे प्लांटेशन है।
सेम सेम टाइम पे प्लांटेशन है।
तो मुझे ये बताइए, एक टाइम पे आपने चार वैरायटी लगाने की क्या मतलब वजह है?
एक साथ ध्यान देने के ध्यान देने के लिए भी अच्छा रहता है।
हम्म।
आगे आगे वो स्टार्ट में दवा के लिए भी, देने के लिए भी, खाद देने के लिए भी एक टाइम किया तो अच्छा ध्यान रखना, ध्यान देने के लिए अच्छा होता है।
हम्म हम्म।
इस इसलिए हमने एक साथ चारों प्लांटेशन किए थे।
इसके पहले ये वैरायटी आपने लगाई थी कि पहली बार किया है?
नहीं नहीं नहीं, ये पहली बार किया है। ये पिकेडोर और एक हज़ार तीन बोल के है, ये चिलोंग, ये हमने पहली बार किया है।
हम्म।
हमारे पास जो नेत्रा है वो हमने गए साल भी किया था, अभी इस साल भी किए हैं।
हम्म। और इसमें सबसे बेस्ट वैरायटी आपको कौन सी लग रही है?
ये पहले आप हमने देखा था पिकेडोर, पिकेडोर भी सबसे अच्छा है।
पिकाडोर। हम्म।
उसके बाद जो हमने एक हज़ार तीन बोल के यूएस का है वो भी अच्छा है।
हम्म।
ये जो है थोड़ा हमारे यहाँ मार्केट में ज़्यादा चलता नहीं, वो इसका रेट कम रहता है।
वज़न के लिए मुझे तो वज़न में ये ठीक लग रही है,
हाँ, वज़न में तो पिकेडोर अच्छा है, सबसे अच्छी वैरायटी है, ठीक है।
तोड़ाई में सही है।
थोड़ा में से ये माल ज़्यादा निकलता है तो ठीक है, ज़्यादा लेबर खर्च नहीं इसका आता है, इसलिए वो पिकेडोर भी अच्छा है।
हम्म। अच्छा।
यूएस एक हज़ार तीन भी वो वही भी अच्छा है। लेकिन ये चिलोंग जो है ये हमारे यहाँ मार्केट में ज़्यादा कम चलता है, इसको ये ज़्यादातर गुजरात और राजस्थान में चलती है।
हम्म। ये कहाँ पे चलती है फिर? तो दोस्तों जो भी फार्मर अभी गुजरात राजस्थान से देख रहे हैं तो ये चिलोंग वहाँ पे आप लोग लगा सकते हैं।
ये उधर की वैरायटी है, ज़्यादातर ये गुजरात में ही चलती है।
अच्छा, उधर की है, उधर की ये है। और आप फार्मर को कौन सी वैरायटी रिकमेंड करना चाहिए चाहेंगे
अ,
कि फार्मर हमारे वो वैरायटी लगाएं जिसमें उनको फ़ायदा हो सके?
वो पिकेडोर अच्छा है, उसके बाद वो एक हज़ार तीन है वो भी अच्छा है, वो भी चलता है, अच्छा अच्छा है, उसको मार्केट भी है और वो लेबर खर्च भी उसका कम है, वायरस भी ज़्यादा नहीं है, अच्छी वैरायटी है वो।
हम्म। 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 और टोटल आपका ये एक एकड़ में माल कितना निकलता है, पिकाडोर और ये बीच वाली और ये मिर्च पकड़ के तीनों में?
टनेज क्या?
हाँ,
टनेज पिकेडोर का है साधारण तीन साढ़े तीन टन के आसपास, और जो पोपटी है एक हज़ार तीन उसका एक दो अढ़ाई टन के आसपास निकलता है और इसका थोड़ा कम रहता है।
तीन। हम्म। हम्म। एक टन।
ये तो थोड़ा पौधे थोड़े ही लगाई है, दो तीन दो लाइन लगाए, दो तीन लाइन लगाए।
हम्म। ट्रायल के लिए।
हाँ, ट्राई के लिए लगाया था, वैरायटी देखने हमारे यहाँ चलती है कि नहीं, इसलिए हमने वो थोड़ा कम लगाया था।
हम्म।
इसका एक आठ सौ नौ सौ के जी तक निकल जाता है।
मतलब टोटल सारा मिला के छः टन के आसपास एट ए टाइम।
अच्छा, छः टन के आसपास निकलता है।
और कितने दिन बाद आप हार्वेस्टिंग करते हैं?
पाँच छः दिन में हार्वेस्टिंग करना पड़ता है।
छः दिन में छः छः टन माल निकलता है, मतलब हफ्ते में एक बार हार्वेस्टिंग किया तो पाँच छः टन माल निकलता है।
निकलता है, निकलता है, हाँ निकलता है, निकलता है।
छः टन का एवरेज अभी क्या मार्केट रेट चल रहा है?
अभी इसका तो थोड़ा रेट कम है, इसको पंद्रह रुपये से, ये चिलोंग है वो पंद्रह रुपये से जाता है हमारे यहाँ लोकल मार्केट में।
हम्म।
और जो एक हज़ार तीन है जो येलो कलर का पोपटी कलर का लंबा है वो पच्चीस रुपये से छब्बीस रुपये से मुंबई मुंबई हम उसको बेचते हैं।
हम्म। हम्म। पच्चीस छब्बीस रुपये।
हाँ, या और ये चिलोंग और वो जो है वो दोनों मुंबई बेचते हैं। और जो पिकेडोर है वो हम इधर लोकल मार्केट कार्ड में वो तीस रुपये के जी से इधर बेचता है।
पिकाडोर लोकल।
तो हाँ वो बढ़िया जाता है और लोकल को इधर खर्च भी हमको कम आता है, ट्रैवलिंग का खर्च हो, ट्रैवलिंग का खर्चा रहता है इसका, ये थोड़ा भी खर्चा ज़्यादा है।
तीस रुपये के जी जाता है, वो बढ़िया जाता है। हाँ, इसका ट्रैवलिंग का खर्चा भी है, इसका तोड़ाई का खर्चा भी ज़्यादा है। एक लेडीज़ मेरे हिसाब से कितना, एक लेबर कितना तोड़ते होंगे?
ये चिलोंग है वो सत्तर अस्सी के जी तक आराम से तोड़ जाएगा।
एक लेबर दिन भर में।
हाँ एक लेबर में।
और वो वाली मिर्च?
वो वाली ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा नब्बे या सौ के जी तक तोड़ सकती है।
हम्म।
पिकेडोर भी समझो पाँच छः लेबर हो तो पिकेडोर का भी लगभग एक सात सौ आठ सौ के जी सौ किलो सौ सवा एक सौ किलो के आसपास जाता है एक लेबर पिकेडोर।
हम्म। अच्छा, मतलब इसमें जो है सात सात आठ रुपये आपका किलो में ही तोड़ाई जाता है।
आराम से आराम से हाँ हाँ।
मतलब इसमें तो आधा खर्चा तोड़ाई में चला जा रहा है, उसमें लगभग पाँच रुपए के आसपास, इसमें थोड़ा पिकाडोर में कम है, इसमें तीन चार रुपए तक जाएगा।
तोड़ाई में जाता है। कम है। लेबर ले, हाँ लेबर खर्च बहुत इसमें कम है तोड़ाई में खर्चा कम है।
दो। अच्छा, तोड़ाई में इसमें खर्चा कम है, मतलब ये लगाना भी सही चलेगा।
और हाँ इसलिए सही है और इसका एवरेज भी भरपूर रहता है माल भी बहुत निकलता है इसलिए वो पिकेडोर ही सही है।
और क्या खास फार्मर को ध्यान देना चाहिए कि जो कि इतना अच्छा आपका प्लॉट सारे ग्रो कर रहे हैं, मतलब क्या क्या चीज़ें जो छोटी छोटी है?
आप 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 देख सकते हो हमारे यहाँ बगीचे बगीचे में खेत में ये नीले वाले हमने ट्रैप लगा ला, ला, ट्रैप लगाया है।
ट्रैप लगा,
ये जैसे थ्रिप्स हो छोटी छोटी मकड़ियाँ हो और वो आ, क्या बोलते हैं तुड़तुड़े हो हाँ वो सब इस पर चिपक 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 जाता है।
सकिंग पेस्ट।
हमने हर एक वो जो
बोले,
हाँ हर एक पोल है उस पर हमने लगा दिया है। इससे वो जो वायरस की साइकिल होती है वो ब्रेक रहता है इसको। ये बहुत हल्का हाँ हाँ दवाई का भी खर्चा कम करता है।
बहुत बढ़िया है फिर ये तो, अच्छी बात है ये।
ये नीला हाँ इस पर हमने वो ज़्यादा इस इस पर भी ध्यान दिया है हमने ज़्यादा।
मतलब ये ट्रैप आपने हर प्लॉट पे, चाहे ये नीचे वाली नेत्रा हो, चाहे ये तीन वैरायटी हो।
हाँ। को मिर्च कौन सी वो उस पर ट्रैप रहना ही चाहिए कौन सा भी खेत हो जो ऐसा मार्केटिंग के हिसाब से रहता है उनको उसमें ट्रैप चाहिए चाहिए।
अच्छा, तो आपको ये टोटल तीनों फसलों में कितना खर्चा आया लगभग?
खर्चा अब तक तो दो लाख के आसपास गया होगा।
दो लाख के आसपास एक एकड़ में।
अभी न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन खाद का मैनेजमेंट है बाकी ड्रिप ड्रिप का है।
हम्म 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 टोटल दो लाख के आसपास गया होगा टोटल खर्चा।
हम्म, हाँ पौध पौधों का खर्चा है मल्चिंग पेपर है।
ये मल्चिंग, इसके पहले कोई फसल आपने ली थी बता रहे थे?
हाँ इस मल्चिंग भी लिया था हमने कुकुम्बर।
कुकुम्बर, खीरा लिया था,
हाँ खीरा और दोड़का दोड़का क्या बोलते हैं उसको?
तुरई।
हाँ तुरे वो, वो पहले इसमें यही बेड पे यही मल्चिंग पे लिया था। वो निकलने के बाद हमने इस पे मिर्च लगाई है।
हम्म मतलब आपने फ्रेश बेड तैयार नहीं किया, वही मल्चिंग के ऊपर वो लगाए।
नहीं नहीं किया है। वो हमना हमारा वो खर्च कम हो गया है इसका।
बहुत खर्च कम हुआ, कम से कम एक एकड़ में बीस पच्चीस हज़ार तो बच गया।
बहुत खर्चे खर्चा खर्चा कम हो गया है।
बेड मारना, उसके बाद आपका मल्चिंग बिछाने खर्चा, मल्चिंग का खर्चा सारा बच गया, ड्रिप का खर्चा बिछाने का, निकालने का।
बेड मारना हाँ। और ड्रिप ड्रिप का खर्चा है हाँ तो ड्रिप बिछाने का हाँ ड्रिप बिछाने का खर्चा भी कम हो गया हमारा।
बहुत बढ़िया आपने दिमाग लगाया। ये एक बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों कि ड्रिप मल्चिंग पेपर का दोबारा इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। तो आपने कुकुम्बर निकालने के बाद ज़मीन में कोई दिक्कत नहीं आई क्या, मतलब स्नेल किल की या कोई चीज़ की?
आई थी आई थी स्नेल की आई थी बीमारी स्टार्ट में रहा था हमने उसको उसमें वो जो पी आई एग्रो का जो स्नेल किलर बोल के दवाई रहते हैं वो हमने डाल दिए थी।
हम्म। अच्छा।
अभी आप देख सकते हो हमने कल या परसों डाल दिया था, वो मर गया है अभी ज़्यादा।
हाँ, ये स्नेल किल दिख तो रहा है, ये मारा हुआ है पूरा।
ये देखो मरा हुआ है हमने, ये देखो इधर इधर मरा है।
हाँ, ये पूरा स्नेल किल है।
उसने बहुत दिक्कत की थी शुरुआत।
क्या कैसे डाला था आपने स्नेल किल भी है, मतलब नीचे पाउडर डाल दी थी कि
नहीं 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 नहीं, वो पोहा पोहा होता है, उसमें पोहे में भिगो कर रगड़ कर हमने बिछा दी थी। उस पोहा लगभग दो एकड़ में दस के जी होगा और स्नेल किल तीन के जी होगा, मिलाकर हमने डाल दी थी।
कितना डाला था?
ऐसा सीधा स्नेल किल डालोगे तो खर्चा बहुत आता है, ऐसा डालोगे तो जो तकरीबन छः या सात के जी स्नेल किल लगता है।
हाँ।
अभी तीन के जी में ही हमारा हो गया है।
बहुत बढ़िया jugaad आपने किया है ये। तो ये आपके प्लॉट्स कब तक अभी चलेंगे आगे?
अभी ये प्लॉट अभी कौन सा महीना चल रहा है?
अभी अक्टूबर चल रहा है,
अक्टूबर, अक्टूबर ये तकरीबन फरवरी तक चलेगा चलेगा चलेगा।
फरवरी तक चलेगा। और आपको क्या लगता है कितना माल टनेज में निकलेगा टोटल ये तीनों में मिला के?
पिकेटर का तो पच्चीस टन निकलेगा।
अरे बाप रे।
ये जो है पीला एक हज़ार तीन बोल के है यूएस का, इसमें आठ आठ टन के लगभग तो निकल जाएगा।
हाँ। हम्म। बहुत बढ़िया।
और जो चिलोंग है वो ज़्यादा नहीं, एक चार तीन चार टन के आसपास तो निकल जाएगा, चार टन के आसपास निकल जाएगा फरवरी तक।
हम्म। मतलब बहुत बढ़िया अच्छा माल निकलेगा। वही आपका अगर 20 टन भी मान ले पिकाडोर, अगर 20 रुपए से भी दिया तो 4 लाख उसी का हो गया, वो खर्चा निकाल देगा और ये प्रॉफिट बचा देगा।
हाँ हाँ।
<laughs> बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे आप खेती कर रहे हैं। और कुछ आपके पास टिप्स हो लंबी वाली मिर्च की, क्योंकि आपके पास आज हम वीडियो इसलिए बना रहे हैं क्योंकि केवल आपने लंबी वाली मिर्च लगाई है, इसका काफ़ी आपको अनुभव हो चुका है। और हमारे फार्मर्स को दिक्कत क्या आती है कि मिर्च में जानकारी नहीं रहती कि कैसे ग्रो करना चाहिए, क्या करना चाहिए, तो कुछ टिप्स हो तो आप डिटेल में आप बता दीजिए।
नहीं, हमने ये क्यों लगाई थी? कोरोना का दूसरा जो पीरियड चल रहा था, कोरोना का दूसरी लाट का जो पीरियड चल रहा था, उसमें बहुत ज़्यादा किसानों के पास मिर्च था, लेकिन उस टाइम मार्केट पूरा गिर गया था।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस टाइम ये जो ये वाली मिर्च है इसको रेट ही नहीं मिल रहा था, किसान तोड़कर फेंक दे रहा था, दस रुपये पाँच रुपये के जी से, इसका खर्च ही नहीं निकल रहा था।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म।
ये हमने देख लिया कि मार्केट में इसका ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है,
मतलब मार्केट आपने जब गिर गया तब टारगेट किया।
गिर गया था। हाँ, तब टारगेट किया कि हमको ये लगाना है, इसलिए हमने ये लगा दिया और हमारा वो टारगेट सही बैठ गया।
अच्छा। ओके। तो दोस्तों आज का वीडियो का पर्पज़ यही था कि ये पिकाडोर थोड़ा सा अलग मिर्ची है, यहाँ पे ये भी वैरायटी अलग थी, वो भी नाम क्या बताया था आपने?
चलो,
चिलोंग, वो भी चिलोंग वैरायटी भी थोड़ा सा अलग थी, इधर नेत्रा थी। यहाँ पे एक टाइम पे चिली की अलग अलग वैरायटी दिखाने का मेरा पर्पस था और प्लॉट भी यहाँ पे बहुत ही अच्छे हैं। तो दीपक जी ने हमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी जो कि आपके बहुत काम आ सकती है। आपको कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दीपक जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दोस्तों इस वीडियो को जो है दिल खोल के शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। धन्यवाद।